Okay बच्चों, तो इस लेक्चर में हम ये सीखेंगे SOLID STATE में कि जो यूनिट सेल होता है उस यूनिट सेल में किसी भी एक यूनिट सेल को देखकर can we tell about the number of lattice points और नंबर ऑफ एटम्स और नंबर ऑफ आयंस और number of molecules in that unit cell, है ना। ओके, सो लेट्स बिगिन। अब यूनिट सेल में चूँकि नंबर ऑफ एटम्स पढ़ना है तो पहले यही जानकारी रहे कि यूनिट सेल होता क्या है, तो उसके लिए पीछे के लेक्चर्स हैं यूनिट सेल के, उसको देखकर आप समझ पाएंगे। Okay, so first of all कुछ बेसिक बातें हो जाएं। So as we know that a crystal lattice is made up of a very large number of unit cells. पहली बात तो ये बेसिक हो गई कि क्रिस्टल लैटिस जो होता है या स्पेस लैटिस जो होता है उसका जो, जो जिससे मिलके वो बनता है that that is called the unit cell. अच्छा, फिर and each lattice point in unit cell is occupied by one constituent particle. Unit cell में जो लैटिस पॉइंट्स होते हैं या लैटिस पॉइंट लोकेशन से यहाँ संदर्भ है, वैसे तो लैटिस पॉइंट्स को ही हम लोग कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल बोल देते हैं, है ना। So each lattice point is occupied by one constituent particle. अब हम इस लेक्चर में क्या देखने वाले हैं, हम ये देखने वाले हैं कि what portion of each particle belongs to a particular unit cell. हम ये समझेंगे कि वो जो लैटिस पॉइंट पर एक पार्टिकल रखा हुआ है उसका कितना हिस्सा दरअसल उस यूनिट सेल का हिस्सा है या वो उस यूनिट सेल में कितना कंट्रीब्यूट करता है, है ना। So this is the basis behind today's lecture. Okay, तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे आसान यूनिट सेल से, which is cubic and primitive. अब क्यूबिक तो अब क्यूबिक और प्रिमिटिव यूनिट सेल क्या होता है बच्चों, फिर से पीछे वाले लेक्चर में हम लोग कवर कर चुके हैं। सो, सबसे पहले जो सबसे ईजीएस्ट है उसको देखते हैं। So that is primitive. Means primitive या सिंपल यूनिट सेल का मतलब होता है कि लैटिस पॉइंट्स केवल कॉर्नर्स पर ही, कॉर्नर्स पर अटैच है ओनली, यानी कि किसी भी बॉडी, न तो वो बॉडी सेंटर पर है और न ही फेस सेंटर पर है, only at the corner. So that is the primitive और सिंपल यूनिट सेल। सो अब ये एक प्रिमिटिव Cubic Unit Cell को जरा गंभीरता से देखें तो प्रिमिटिव Cubic Unit Cell में सामने आप जो फिगर देख पा रहे हैं बच्चों, this figure consist eight unit cells, eight cubic unit cells. How?
अब इस स्ट्रक्चर को दो फ्लोर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए। So this is the first floor और you can say ground floor and this is the top floor. तो जो नीचे वाला फ्लोर है उसमें देखिए चार डब्बे आपको दिख रहे हैं, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये वाला। और ऊपर वाले फ्लोर में भी आपको चार बॉक्स नजर आ रहे हैं, four cubic boxes are there. Okay, तो आप ऐसे समझें कि इस फिगर में all together eight unit cells are drawn, है ना। These are eight unit cells, okay, and of course all are cubic. All are cubic means all sides are same और ऑल एजेस आर सेम। तो ये जो आठ Cubic Unit Cells देख रहे हो, तो उसमें इस प-, आ, इस लैटिस पॉइंट पर ये जो, आ, पार्टिकल रखा हुआ है, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल, इसको जरा गौर से देखो। तो ये जो आठों यूनिट सेल इस तरह से है ना, यहाँ पे रखा हुआ है। सो, सबसे पहले तो हमें ये समझना है कि ये जो लैटिस पॉइंट हम देख रहे हैं, क्या ये लैटिस पॉइंट्स आठों यूनिट सेल में काउंट होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा, क्योंकि ये तो बीचों बीच में है। तो किसी डब्बे के भी इस कोने पे देखेंगे तो आपको इस कोना, ये जो कॉर्नर है, this is the corner of all the eight unit cells, और इस कॉर्नर पर ये स्फेरिकल बॉल रखी हुई है। आप इसको ऐसे समझिए, consider it as a spherical ball. तो इस स्फेरिकल बॉल का कुछ हिस्सा हर यूनिट सेल को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, या इस लेट, इस बॉल का कुछ हिस्सा हर डब्बे में रहेगा कि नहीं रहेगा? तो सब बिल्कुल रहेगा, हर डब्बे में इस बॉल का कुछ हिस्सा रहना है। और चूँकि ये बॉल स्फेरिकल है और ये सब के सब क्यूबिक हैं, एकदम सिमेट्रिक सिस्टम है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये बॉल आठ डब्बों में बराबर बराबर बटी हुई है। यानी कि इस बॉल का जो भी पोर्शन एक बॉक्स में रहेगा वैसा ही पोर्शन ऑल सभी बॉक्सेस में रहेगा। तो हम कहें कि भाई एक बॉक्स में कितना पोर्शन रहेगा, तो आप कहेंगे एक बॉल है सर, आठ डब्बे हैं, तो एक बटे आठ हिस्सा इसका जो है वो हर डब्बे में रहेगा, हर बॉक्स में रहेगा, तो बॉल कंप्लीट हो जाएगी। ओके, अब जरा इस बात को गौर से समझें कि if we consider again a spherical ball over there, over here, ठीक, और क्या होगा, इसके ऊपर हम वन एक फ्लोर और अरेंज कर दें, मतलब क्या करें कि चार unit cells, cubic unit cells और इसके ऊपर रख दें, तो फिर क्या होगा? फिर इसकी भी स्थिति वही होगी जो नीचे वाली की स्थिति है। हुँ? ऐसे ही आप क्या करें, आप क्या करें कि एक बॉल यहाँ पर अरेंज कर दें इस कॉर्नर पर, और उसके बाद क्या करें कि चार यूनिट सेल को इस ये जो ये जो फेसेस हैं इन फेस से मिला के यहाँ पर बढ़ा दें, है ना, चार और बढ़ा दें इस तरह से, मतलब यहाँ पर ऊपर के दो लगा दीजिए और नीचे के दो रख दीजिए। तो यहाँ भी क्या होगा, यहाँ भी फिर ये बॉल क्या है, आठ लोगों में बढ़ जाएगी, आठ बॉक्सेस में बढ़ जाएगी, चार में तो दिख ही रही है, है ना, एक दो तीन चार, चार इसके बगल में आ जाएँगे। अभी इस बॉल का कुछ हिस्सा इस फेस से बाहर निकला हुआ रहेगा, है ना। 50% of the sphere is, is out of this face and 50% of this sphere is inside these four faces. तो वो जो बाहर निकला हुआ 50% हिस्सा है वो 50% पोर्शन जो है वो इन चार डब्बों में, अगर आप यहाँ पर चार डब्बे चार बॉक्स और अरेंज कर देते हैं तो उनमें आ जाना है। तो अगर हम एक ऐसा क्रिस्टल लैटिस सिस्टम देखें बच्चों which is composed of cubic unit cells, then what will happen? क्या होगा कि हर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल जो है वो आठ यूनिट सेल का हिस्सा रहेगा। तो एक यूनिट सेल में उस कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल का कितना पोर्शन नजर आएगा, तो you will say कि वन बाई एट कर दीजिए सर, तो one by eight part. So this is all about the primitive cubic unit cell. So primitive or simple cubic unit cell has atoms only at its corner, we all know. Each corner atoms is shared among 8 unit cells, जो मैं अभी आपको समझाया। 4 unit cells in upper layer, very good. 4 unit cells in lower layer, very good. Only 1/8 of a constituent particle, whether it is molecule or atom or ion, actually belongs to a particular unit cell. Only 1/8 of the constituent particle actually belongs to a particular unit cell. वही बात तो अभी हम लोग समझ रहे हैं। अब ये जो अपनी प्रिमिटिव यूनिट सेल देख रहे थे पीछे, उस प्रिमिटिव यूनिट सेल को बनाने के ये, ये तीन और तरीके से दिखाए गए। This all has been taken from your NCERT book, nowhere else. देखो बच्चों, ये प्रिमिटिव यूनिट सेल है, लेकिन दरअसल ये जो प्रिमिटिव यूनिट सेल होता है, ये इस तरह से जो फिगर ड्रॉ किया जाता है वो आपको समझाने के लिए ड्रॉ होता है। ऐसा नहीं होता है कि दोनों के बीच में इतना लंबा लंबा गैप है। हम्म, ऐसा भी नहीं होता है कि दोनों के बीच में ये दो लोहे के बॉल हैं, इन बीच में जो है स्टील की पतली रॉड से जुड़े हुए हैं, ऐसा भी नहीं होता है। This shape is not the actual shape. This shape is drawn और taught just to make you feel comfortable about the actual shape. होता तो यह है कि ये जितने भी कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं depending upon the force of the lattice. ऐसा नहीं होता है कि ये ये पतली पतली रॉड हैं और ये लोहे के इस, इससे बॉल जुड़े हुए हैं, ऐसा कुछ नहीं। ये बस समझाने के लिए एक ओपन स्ट्रक्चर थोड़ा खोल के बना दिया जाता है जिससे कि आपको समझ में आ जाए, अच्छा ठीक है भाई ये क्यूब है, क्यूब के चार कॉर्नर ऊपर हैं, चार नीचे हैं, तो आठों कॉर्नर पर एक एक बॉल लगी हुई है, बीच में कोई बॉल नहीं है, इसका मतलब ये प्रिमिटिव स्ट्रक्चर है, इसलिए ऐसा बनाया जाता है। So this is called open structure. So this A is what? This A is the open structure of the cubic unit cell. Now this is the actual structure, practical structure. अब इस प्रैक्टिकल स्ट्रक्चर में देखोगे तो क्या है कि ये, ये इस साइड के ये जो चार आप देख पा रहे हैं, these are the four constituent particle, और इसके बगल में भी फोर कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल हैं, एक दिख नहीं रहा है पीछे, है ना, ये जैसे चार हैं वैसी चार यहाँ भी है। तो now this is the actual structure. All particles are, are, are in contact with each other to make a perfect and, uh, perfect crystalline, uh, lattice. अब ये एक्चुअल स्ट्रक्चर है। अब, अब आज जो हम लोग इस लेक्चर में पढ़ने जा रहे हैं वो क्या है, वो ये है कि हमें ये चेक करना है कि एक यूनिट सेल में एक दिए हुए पार्टिकल का कितना हिस्सा प्रेजेंट रहता है। तो वो ये है स्ट्रक्चर बच्चों। So this is the space filling structure, this is known as space filling structure, this is the actual structure. अब उस स्पेस फिलिंग स्ट्रक्चर में क्या किया कि हमने एक यूनिट सेल वाला पार्ट ले लिया, बाकी बॉल का जो हिस्सा था उसको काट के अलग कर दिया। जरा सोचो ऐसा ही होगा कि नहीं होगा। देखो हर कॉर्नर पर एक एक बॉल का सेंटर है, हर कॉर्नर पर एक एक बॉल का सेंटर है। तो तुमने क्या किया कि आठों सेंटर को मिलाकर एक क्यूब ड्रॉ कर दिया। अब उस क्यूब के बाहर जो कुछ भी था उसको चाकू से काट के अलग कर दिया, इस तरह से सोचिए, है ना, उसको स्लाइस आउट करके बाहर निकाल दिया और उस क्यूब के अंदर जो रह गया वो आपने रिटेन किया, बाकी पोर्शन को बाहर कर दिया। तो देखो क्या देख पा रहे हो, देखो क्या देख पा रहे हो। ये कंसीडर दिस, दिस कॉर्नर, इस कॉर्नर पे ये जो पार्ट देख रहे हो ये क्या है, ये स्फेरिकल बॉल का one by eighth portion. Similarly one by eighth portion इसके ऊपर अगर एक क्यूब आ जाए तो उसमें आ जाएगा, वन बाई एट्थ पोर्शन अगर इधर एक क्यूब आ जाए तो उसमें आ जाएगा, है ना, ऐसे इधर एक क्यूब आ जाए तो उसमें, जैसे अभी हम लोग पीछे किए थे। तो एक यूनिट सेल को दिखाया गया है इसमें, और in this one unit cell it is clearly shown that one ball या one constituent particle has one by eighth part in this unit cell.
and it is totally distributed in, in 8 unit cells. So this is the, the, the C figure tells us the actual portion of an atom belonging to one unit cell. So total number of atoms present in one primitive cubic unit cell कितने हो जाएंगे भाई? अब ये मेन बात है, this is the main thing which we need to remember. एक प्रिमिटिव यूनिट सेल में कोई पूछे कि कितने एटम हैं, तो भूल के भी 8 नहीं कहेंगे। कहने को, आ, 8 दिख रहे हैं, 8 कोने पर एक एक एटम है, लेकिन ये जो किनारे पर जो एक एटम देख रहे हो, या मॉलिक्यूल कह लो, या इसको आयन कह लो, या कोई भी कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल, ये 100% अपने यूनिट सेल का हिस्सा नहीं है। इसका वन बाई एट्थ पोर्शन ही इस यूनिट सेल का पोर्शन, यूनिट सेल के अंदर आता है। So all together 8 atom and each is contributing one by eighth. So total number of atom is 8 into one by eight, which is 1. So if you are asked, say tell me how many number of atoms are present in one uh, primitive cubic unit cell या one simple unit cell, तो आप आंसर करेंगे कि इसमें केवल और केवल सर एक ही एटम होता है। कोई डिटेल में पूछे तो आप ऐसे बता देंगे सर हर कॉर्नर पर एक एक कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल रहता तो है, बट सर क्या होता है ना कि हर कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल का वन बाई एट पोर्शन ही उस यूनिट सेल का हिस्सा होता है, इसलिए eight into one by eight कर देंगे, so we get the answer 1। Okay, अब जो दूसरा यूनिट सेल है that is the body centred cubic unit cell. अब body centred cubic unit cell को जरा समझें। बॉडी सेंटर्ड में जो प्रीवियस लेक्चर था हम पढ़ते थे कि if a body centred unit cell then what happens कि उसके कॉर्नर्स पर तो 8 एटम्स रहने ही रहने हैं, लेकिन उसके बॉडी सेंटर पर यानी कि बीचों बीच में भी एक एटम आना ही आना है। तो यहां भी देखिए 3 फिगर मैंने ड्रॉ कर दी। एक तो वो ओपन स्ट्रक्चर है, second is the actual which is space filling structure, and third is which is actually telling the one unit cell and portion of the atoms present in this one unit cell. तो देखो अब ये अब पिछला अगर समझ गए तो ये समझने में बहुत आसानी है। कैसे? ये जो कॉर्नर एटम्स हैं इनका तो वन बाई एट पोर्शन ही इस यूनिट सेल का हिस्सा है। अच्छा, बट दिस दिस मिडल, ये जो सेंट्रल बॉडी सेंटर पर जो एटम देख रहे हो ये बच्चों 100% इसी यूनिट सेल का पार्ट है। देखो इस स्ट्रक्चर को देखो या इसको देखो, देखो यहाँ पर ये जो बीच वाला बॉल है this 100% belongs to this unit cell, लेकिन ये जो कॉर्नर वाले हैं इनका one by eight portion only belongs to this unit cell.
तो नाउ अब हमसे आपसे पूछा जाए कि भाई बताइए कि इसमें कित, कुल कितने एटम है, तो आप क्या करेंगे? आप क्या करेंगे कि eight into one by eight plus one, ये जो आठ है सबका one by eight portion is included in this unit cell, so eight into one by eight and plus one, इसका कंप्लीट एक हिस्सा ये। हम्म? देखो, in a body centered cubic unit cell, BCC means body centered cubic, body centered cubic. In a body centered cubic unit cell, first 8 corners into 1 by 8 per corner atom, so this is one atom, and one body center atom. ये जो बॉडी सेंटर एटम ये 100% उसी यूनिट सेल का पार्ट है, तो इसको तो एक ही गिना जाएगा बच्चों। तो कुल कितना हो गया? 2। So total number of atoms in a BCC unit cell is equal to 2. Body centered cubic में कुल कितने एटम हो गए बच्चों? 2। और प्रिमिटिव क्यूबिक में कुल कितने एटम्स हो जाते हैं? 1। So this, this is very easy. Now after body centered cubic, let us see the third unit cell which is face centered cubic. अब फेस सेंटर्ड क्यूबिक की बात करें भाई, तो फेस सेंटर्ड क्यूबिक को समझें। तो अब फेस सेंटर्ड यानी एफसीसी को समझने के लिए पहले तो यही जानकारी हो किसी को कि एफसीसी होता क्या है। तो वैसे तो हम लोग पीछे के लेक्चर में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि एफसीसी क्या है, फिर भी एक बार देख लीजिए। एफसीसी का मतलब ये है कि कॉर्नर पर तो 8 एटम्स होने ही चाहिए, हम्म? वो तो चाहे प्रिमिटिव हो, चाहे बीसीसी हो, चाहे एफसीसी हो, सभी में कॉर्नर 8 एटम्स तो होते ही होते हैं। अब जो फेस सेंटर्ड क्यूबिक होता है उसमें क्या होता है कि इस क्यूब के जो 6 फेस यानी 6 दीवार होती हैं, एट ईच वॉल, हर वॉल के सेंटर में एक एक एटम रहता है। हम्म? जरा गौर करो, जैसे, जैसे consider these two cubic unit cells, say this is unit cell A and this is unit cell B. अब ये जो बॉल है, ये बॉल इस फेस पे, जो हल्का सा डार्क फेस आपको नजर आ रहा है, दिस डार्क फेस, ये जो डार्क फेस आप देख रहे हैं, इस डार्क फेस के सेंटर पर है, है ना, ये जो बॉल है, तो this is the junction face of these two unit cells. अब इस फेस के बीचों बीच में ये बॉल रखी हुई है, तो जरा सोचिए कि क्या इस बॉल का आधा हिस्सा इस ए यूनिट सेल में और आधा हिस्सा इस बी यूनिट सेल में नजर आएगा? जवाब है हाँ सर, बिल्कुल। 50% of this spherical ball is the part of this A and 50% is part of this B.
तो अगर आपसे ये पूछा जाए कि भाई ये जो बॉल है या ये जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल है, इस कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल का एक यूनिट सेल में कितना कंट्रीब्यूशन है, तो आप कहेंगे सर ए में सर 50% कंट्रीब्यूशन है और 50% कंट्रीब्यूशन इसका बी में भी है, क्योंकि ये, ये आधी आधी बटी हुई है दोनों में। तो जरा ये सोचा जाए कि अगर हम इस Cubic Unit Cell के किसी भी फेस के ऊपर एक और Cubic Unit Cell रखते हैं तो उस फेस पर जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल प्रेजेंट है, क्या वो आधा आधा दोनों यूनिट सेल में बढ़ जाएगा? बिल्कुल बढ़ जाएगा। तो जितने भी फेस पर रखे हुए ये कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैं, उन सब का एक यूनिट सेल में जो कंट्रीब्यूशन है that is only 50%, और कॉर्नर वाले का बेचारे का तो वन बाई एट होता ही है। हम्म? कॉर्नर वाले का तो वन बाई एट होता ही। देखो ये स्पेस फिलिंग स्ट्रक्चर कैसा जटिल है, कोई जटिल नहीं, एक बार बस समझने की देरी है। देखो बच्चों, say this is the top floor, this is the top floor, या टॉप फ्लोर कहें, <laughs> ये क्यूब, Cubic Unit Cell का ऊपर का बॉल है, ऊपर का फेस है। तो इस ऊपर के फेस के कॉर्नर पर कितने एटम्स देख पा रहे हो बच्चों? चार। हम्म? बीचों बीच में कितने देख रहे हो? एक। देखो इसको, इसके सेंटर को if you join all the centres, what will happen? You will get a very beautiful cube. Let us do this. देखो, देखो कितना सुंदर क्यूब बन रहा है। फिर नीचे वाले को भी जोड़ दो। अब क्या है कि इसका सेंटर, ये जो ये वाला फेस है, इस फेस के जो बीच में ये बॉल रखी हुई है ना, उस बॉल ने इसके सेंटर को थोड़ा सा कवर कर लिया है, थोड़ा ऊपर आएगा, है ना। Okay okay, so look at this cube, look at this cube. ये, ये जो फेस है थोड़ा सा आपको उतना, अ, मजेदार नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि, आ, चूँकि हम थ्री डी देख रहे हैं बच्चों, तो ये जो बीच वाला इसके फेस के सेंटर पर जो बॉल है उसने इस कॉर्नर वाले के सेंटर को ढक दिया है, तो इसलिए वो थोड़ा सा ठीक नहीं लग रहा। एनीवेज, समझने के लिए काफी है। So this is the side face, this is this side face. देखो ये वाला जो फेस है वो ये है, ये जो फेस है वो यही बना हुआ है, और जो टॉप है वो ये बना हुआ है। हमें तीन दिख रहे हैं, नीचे का ये वाला और ये वाला अपने को दिख ही नहीं रहा है, तो यहाँ बनेगा भी नहीं। हम्म? हमें एक तो ये दिख रहा है, एक ये दिख रहा है और एक ऊपर वाला भी दिख रहा है। अब इस, इन सबके जब सेंटर्स को ज्वाइन करेंगे आप और बाकी को स्लाइस आउट कर कर बाहर कर देंगे, तो what will happen, देखो क्या होगा। ये जो कॉर्नर वाले तो one by eight, one by eight हिस्सा स्फीयर का ही जाएगा। अच्छा, जो सेंटर पर रखे हुए हैं, हर फेस के सेंटर पर जो रखे हुए हैं, उनके साथ क्या होगा, आधा बॉल रह जाएगा, बस आधा बॉल बाहर चला जाएगा।
इस यूनिट सेल में 50% of the sphere will be retained and 50% will be sliced off. तो ये जो आधा आधा बॉल है इसी का तो 50% पोर्शन कंट्रीब्यूशन है, वही इस फिगर में भी दिखाया गया है। So an atom at face center of unit cell is shared between two unit cells, है ना। जो फेस सेंटर पर यूनिट, जो एटम है, this atom is shared between two unit cells. तो ये एफसीसी जो face centred cubic, FCC face centred cubic, BCC body centred cubic. तो ये जो फेस सेंटर्ड यूनिट सेल होता है, face centred cubic unit cell होता है, उसके ये तीनों स्ट्रक्चर हैं। This is the open structure, this is the actual space filling structure and this is the structure in which actual portion of each, uh, constituent particle is mentioned. So this is all about the FCC. So in FCC unit cells, अगर हम ये देखें नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं, तो देखो सबसे पहले तो हर कॉर्नर पर एक एक एटम, सो 8 कॉर्नर एटम, और हर कॉर्नर एटम का वन बाई एट एटम, जो one by eight portion is present in the unit cell. So 8 corner atom into one by eight atom per unit cell, that is 1 atom. ये तो करते ही चले आ रहे हैं, प्रिमिटिव में भी वैसे ही होता है और बॉडी सेंटर में भी वही होना है, एफसीसी में भी वही होना है। अब यहाँ पर जो फेस सेंटर्ड एटम्स हैं, तो हर फेस पर एक एक एटम है प्यारे बच्चों, और कुल कितने फेस होते हैं क्यूब में? So total 6। So 6 face centred atoms, हर फेस पर एक एक एटम, और हर एटम का 50% और you can say one by two वो यूनिट सेल का हिस्सा होता है। So one by two atom per unit cell. So total is 6 into half which is 3. So 3 atoms here, 1 atom here, total 4. So total number of atoms in FCC unit cell is equal to 4. Total number of atoms in simple or primitive unit cell 1, BCC total number of atoms 2, FCC total number of atoms 4. Okay bachcho, so, uh, this was all about this lecture in which we learned total number of particles in a cubic unit cell.